एक सिर्याल किलर अलग-अलग फेमिली की मदर की साथ अफेर करकर उन्हें टारगेट करता है। किया होगा यह हम आज के हमारी मूवी अगर आपका विडियो चलगता है तो पलीस इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा। अब बिना किसी तरीके explanation स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारा main character डेवीड को देख सकते हैं सुबा उने पर लोग जिस तरीके से सब normal सी चीज़े करते हैं यही सब डेवीड नहीं की पर आज बाहर जाने के लिए रेडी हो रहा था घर में एक family के साथ उसके हम photos देखते हैं पर जब वो घर से निकला तब हम घर में सब के dead bodies देखते हैं डेवीड एक serial killer है इस family की mother के साथ उसने शादी की थी और अब बहुत दिनों बाद उन्हें मार कर वो चला किया पुलिस investigation की जाती है पुलिसे हमें पता चलता है कि डेवीड ने बहुत बार किया हुआ है उनके पास डेवीड की कोई भी identity नहीं डेवीड की चो photos थी वो भी अपने साथ लेकर गया वो हमेशा cash payment करता है तो उसकी identity पाने का उनके पास कोई भी way नहीं था अब कुछ दिन बीच जाते हैं और super shop में डेवीड सुजैन से मिलता है सुजैन का बेटा Sean कुछ लेने की जित कर रहा था पर डेवीड ये देखकर कहता है कि तुम्हें अपनी मदर के सुननी चाहिए अगर तुम life में लड़कियों की सुनोगे तो life में तुम्हारा बहुत benefit होगा डेवीड के बाद सुजैन को बहुत ही अच्छी लगी वो डेवीड की ring देखकर उसे खहती है तुम्हारी wife बहुत ही lucky होगी ये ring सिर्फ डेवीड sympathy पाने के लिए use करता था उसने का मेरी wife का अभी अभी एक साल पहले accident हो गया मैं उसी की याद में ring पहनता हूँ सुजैन को उसके लिए बहुत ही बुरा लगता है इसके बाद parking lot में सुजैन ने डेवीड को पीजा के लिए पूछ लिया इसके बाद six months गुजर गए थे और six months में डेवीड और सुजैन एक दूसरे के करीब आ गए अभी इन्होंने शादी करने का भी decide कर लिया था सुजैन के दो छोटे बच्चे और एक बड़ा बेटा माइकल है माइकल अपने स्कूल में बहुत ही जादा trouble create करता था तो इस वज़े से उसे military school में भेज़ दिया था अब वो अपनी holidays के लिए वापस आया माइकल की बच्चपन की girlfriend थी जिसका नाम था केली इससे देखकर बहुत ही खुश थी माइकल ने उसे बुचा कि डेवीड कैसा है वो अब तक डेवीड से मिला नहीं था केली ने कहा कि वो ठीक टा किया माइकल के backyard में आने के बाद उसके लिए एक बड़ी सी party उसकी मदर ने रखी हुई थी वो अपनी मदर से थोड़ा सा नाराज है क्योंकि मदर बहुत ही जल्दी move on करके माइकल डेवीड से भी मिलता है पर जादा उससे कुछ भी बात नहीं करता सुजैन अपनी शादी को लेकर बहुत कुछ थी वो अपने फ्रेंड से बुछती है क्या मैं जल्बाजी तो नहीं कर रही फ्रेंड से गा तुमें एक दुसरे से बहुत प्यार करते हो इसमें कोई भी जल्बाजी नहीं सुजैन की फ्रेंड जैकी रियल स्टेट में काम करती थी डेवीड के पास आजकल जॉब नहीं तो ये जॉब उसे उदेर देती है पार्टी में डेवीड ने माइकल से का कि मेरे साथ बेस्मेंट में चलो मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहता हू डेवीड ने दो कपर्स को बन करकर रखा था माइकल से कहता है कि मैं कारपेंटर बनना चाहता हू इसी वज़े से चीज़े करता हू उसने फिर सब्जेक चेंज करकर कह कि फैमिली मेरे लिए बहुत ही इंपोर्टन्ट है मैं नहीं चाहता कि हम कभी भी एक दूसरे से दूर जाए वो माइकल के साथ अच्छी रिलेशन्शिप चाहता है उसने माइकल से कहा कि तुम भी फैमिली के लिए ज़रा एफर्स लेना और मैं तुम्हें मिलिटरी स्कूल फिर से नहीं बेजूंगा रात में सुजान माइकल से मिलने के लिए आई उसे कहती है कि डेविड सस्कूल में बहुत ही अच्छा है माइकल कहता है कि वरी मत करो मैं कुछ भी गडबड नहीं करूंगा ये सब वो अपनी मदर पर गुस्सा होकर ही कह रहा था डेविड ने सुजान को समझाया कि मैं उसे और एक चांस देना चाहिए अगली दिन डेविड फिर माइकल की स्कूल में जाता है माइकल ने पहले वहाँ पर छगड़े किये थे इस वज़े सो बैंड था पर डेविड ने उसके टीचर से बात करकर उसे फिर से उसमें एडमिशन दे दिया माइकल गोई बात बहुत ही अच्छी लगी केली भी इसके लिए एक्साइटर थी कि माइकल उसके साथ रहेगा एक दिन डिनर से पहले शॉन वीडियो गेम्स खेल रहा था उसके मदर ने कहा कि आवाज ज़रा कम करो पर शॉन माना नहीं विससे में डेविड उसके पाज आता है उसका गला दबा कर उसने उससे रिमोट छीन लिया उसे वोईस कम रखने के उसने वार्निंग दी माइकल और के लिए स्विमिंग पूल में एक साथ है एक दूसरे को किस कर रहे थे इस सब डेविड ने देखा और सुजन से बात करता है कहता है कि इस सब इनका करना ठीक है ये एज इन सब के लिए सही नहीं होती है सुजन ने कहा कि तुम्हें भी ज़रा मौडन बनना चाहिए इस तरीके से तुम नहीं सोच सकते है टीनर करते हैं बातों बातों में माइकल को बता चला कि डेविड के फैमिली का एकसिडन्ट हो गया था इसी वज़े से इसके लिए फैमिली बहुत इंपोर्टन्ट है सुजन कहे थी कि हमारा फैमिली एकस्पिरियंस अच्छा नहीं था वो माइकल के फादर के बार में बात कर रही थी पर माइकल कहता है सिर्फ फादर की इसमें गल्ती नहीं थी यहीं बात करते करते माइकल के फादर यहाँ पर आ गए वो वीकेंड के लिए सब बच्चों को लेकर जा रहे थे माइकल के अपनी फादर से नहीं बनती तो बाहर भी नहीं जाता सुबह सुजैन से मिलने के लिए उसकी नेबर आई हुई थी नेबर ने कहा कि मैंने डेविड जैसे आदमी की फोटो ये टीवी पर देखी आज काम पर जाते वक्त डेविड इस नेबर को देख कर जाता है डेविड ने माइकल को आज लंज के लिए बुला है उसे कहता है तुम्हारी मदर से में शादी करने वाला हूँ तो क्या तुम मेरे बेस्ट मैन बनोगे तुम्हारे मदर को बहुत अच्छा लगेगा माइकल भी इसके लिए मान जाता है डेविड ने कहा कि मेरी बेटी अगर जिन्दा होती तो आज 11 साल की हो जाती अपने बेटी का नाम उसने लिसा बता है पर प्रिवेसली माइकल को उसने मिशेल बोला था माइकल कोई बात अजिब लगी पर डेविड कहता है उसका नाम लिसा मिशेल था एक दिन नेवर के डोर पर नौक आई वो देखने के लिए गई तो बहाँ पर कोई भी नहीं था गर में आने के बात उसकी बिली चिलाने लग गई थी उससे देखने के लिए गई तो उसके पीछे माइकल था माइकल उसे बेस्मेंट के स्टेश से नीचे गिरा कर मार डालता है एक दिन माइकल और केली रूम में थे यह दोनों इंटिमेट होने वाले थे तब ही डेविड बाहर से देख रहा था केली को इस बात से बहुत ही अनकमफ़टेबल लगा और वो घर पर चली जाती है माइकल डेविड से बुछता है कि तुम यहाँ पर कर क्या रहे थे डेविड ने कहा कि मैं अभी अभी घर पर आया और मेरी रूम में जा रहा था डिनर के बग डेविड और सुजान माइकल से गयते है तुम्हें केली की इतनी जादा पास नहीं जाना चाहिए लोग उसके बारे में गलत समझेंगे माइकल डेविड से गयता है तुम्हें भी मेरी मदर के साथ नहीं रहना चाहिए था इनकी आगे बात हो पाती तो ये मैईकल के फादर बहत ही गुसा हो कर घर में आए वो डेविड को धमकाते हैं कभी भी मेरे बेटे को हाथ मत लगाना डेविड ने शॉन को प्रिविएसलि लिई हर्ट किया था इस वज़े से माइकल की फादर बहुत ज़्यादा गुसा थे वो बारने वाले थे पर माइकल उन्हें रोक लेता है बाहरा आने के बाद माइकल के फादर ने उसे पूचा तुम उसे बात क्यों नहीं करें मैं तुमारे साथ भी टाइम स्पेंट करना चाहता हूँ माइकल भी इसके लिए हा कहता है सुजन को पता ही नहीं था कि डेविड ने शौन को हाद लगा है यह दोनों फिर शौन के पाज आते है और डेविड उसे सौरी कहता है उसने कहा मैं इस फैमिले में नया हूँ तुम्हें कुछ मिस्टेक्स करूँगा पर आपको मुझे माफ करना पड़ेगा सुजन डेविड को वार्निंग दे देती है कि कभी भी किसी को भी हाथ मत लगाना यह उसे सही नहीं लगता जैसे कहा मैं पता है कि आज कल डेविड सुजन की एक फ्रेंड जिसका नामे जैकी उसके साथ रियल स्टेट के आफिस में काम कर रहा था जैके ने उसे का तुम्हें सैलरी देने के लिए हमें तुमारी आइडेंटिफिकेशन लगेगी इस सब कुछ तुम सब्मीट कर देना डेविड एचीज कभी भी नहीं कर सकता क्योंकि पुलिस को उसके बारे में पता चल जाएगा वो डिनर के वक्स सुजन से बात करता है कि वो जॉब में नहीं करना जाता वो इसके लिए कोई भी रीजन नहीं दे रहा था सुजन उसे बार-बार पूछ रही थी पर डेविड फिर गुस्सा आओकर वहाँ से चला जाता है एक दिन सुजन ज़रा बाहर गई थी तो इस माइकल के फादर उससे मिलने के लिए घर पर आए उस राज जो भी हुआ था इसलिए उन्होंने डेविड से माफी मांगी फादर डेविड से गयत है मैंने तुम्हारे बारे में इन्फॉर्मेशन निकल वाई तुम जी स्कूल में जाते थे वहाँ पर तुम्हारे नाम का कोई भी नहीं था यह सब सुनने के बाद डेविड डारेक्ली उन पर हमला कर देता है उन्हें मार कर डेविड ने उसे बेस्मेंट में छिपा दिया सुजन ने डेविड को कॉल लगया और कहा कि माइकल के फादर मिलने के लिए आने वाले है डेविड ने कहा कि वो आये ही नहीं में जानती क्या हो सुजैन कहती कि मैं आज कल बहुत ही खुश हो वो डेविड पर डाउट कर करें सारी चीज़े खोना नहीं चाहती उसने फ्रेंड से का मेरी खुशी में ही तुम सब लोग खुश रहो जैकी अब तक इस बात को जाने देने के लिए रेडिय नहीं थी वो और करने चाहिए माइकल कहता है कि मैं समझ सकता हो डेविड ने माइकल के फादर के फोन से उसे मैसेज कर दिया था कि उबीजी है और आज आ नहीं सकते है थोड़े दिनों में पुलीस को पता चल गया कि नेवर की डेथ हो गई है उन्हें लगा था कि स्टेर से नीचे गिर कर इसके बारे में डेविड जब किसे से बात कह रहा था तो माइकल ने सुन लिया माइकल रियलाइस करता है कि डेविड को सिर्फ पता चला कि उसकी नेवर की डेथ हुई है यह नहीं पता चला था इस टेर से नीचे गिर कर हुई यह बात उसे कैसे पता थी उस पर शक करने ल माइकल कोई भी ट्रबल क्रेट ना गरे ताकि वो उसके पास इस रह सके डिविड कहता हैं माइकल झ्यलै के बहुत के बहुत कोशिश की पर चाला किसे स्ए फिर सिस् मिंग फूल में ही थे माइकल को भी लगता है कि शायद वो ऐसे ही डेविड पर शक कर रहा है डिनर के बाद डेविड माइकल के पास आया उसे कहता है शायद हम दोनों में दूरी आ रही है अगर ऐसा ही जलता रहा तो मैं तुम्हें फिर से मिलिटर स्कूल में भेज दूँगा माइकल फि डेविड का स्केच माइकल ने केली को दिखाया केली गहती किसी से भी मिल सकता है तुम्हें इतना जादा इस पर सोचना नहीं चाहिए आजकल माइकल का केली पर जादा ध्यान नहीं था ये बात केली को अच्छी नहीं लगती और गुस्से में वहाँ से ओ जा रही थी उसे माइकल की अपनी फादर से पात नहीं हुई थी तो कॉल लगाता है बेस्मेंट में उसके फादर का मोबाइल बजने लग गया डेविड डर जाता है इसको जल्दी से कट नहीं कर पाता माइकल ने अपने रूम से बेस्मेंट से आवाजारी ये नोटिस किया वो नीचे बोचता है तो डेविड हॉल में था उसे लगा कि शायद डेविड का मोबाइल बज रहा होगा पर फिर भी वो बेस्मेंट में जाकर देखना चाता था उसने बेस्मेंट का डोर उपन करने की कोशिश की पर वो लॉक्त था डेविड ने कहा कि इसकी चावी गुम हो गई है इस बात से माइकल का डेविड पर और वी ज़दा शक चला गया सुजैन और डेविड जब एक साथ है तो डेविड की फोटो निकालता है रात में सुजैन कुछ घंटों के लिए ज़रा बाहर के माइकल जब शावर ले रहा था तो डेविड ने उसके मोबाइल से उसकी इम इमेल चेक करता है इसमें जैके ने लिखा है मुझे डेविड ज़रा अजीब लगता है मैंने एक प्राइविड इन्वेस्टिगेटर को हायर किया है वो डेविड के बारे में हमें और भी इन्वार्मेशन देगा यह इमेल डेविड ने डिलीट कर दिया जैक्यों को अपन शांती से सो जाती है माइकल और केली घर पर आया माइकल कहता है कि तुम नजर रखना उपर अगर कोई लाइट विगरा स्टार्ट हुआ तो मुझे बता देना बाहर निकलाओंगा बेस्मेंट में उसने डेविड का लॉक किया हो कबड़ चेक किया उसमें उसे अपने इसर को नोटिस करता है उसने देखा तो डार्ट ले उसके फादर की बॉड़ी उसमें थी वो बहुत ही ज़्यादा डर गया तभी केली बेस्मेंट के उपर से उसे आवाज लगा रही थी डेविड है नोटिस करता है और केली को मार कर बेहोश कर देता है माइकल ने बाहर निकलने की कोशिश किये पर डेवीड ने सारे डोर्स को सील कर दिया डेवीड गैली को घसिट्ट घसिट्ट घर में लेकर है सब कुछ आवाज सुनकर सुजन की नीन खुलके वह पुछती के सब चैल कया रहा है डेवीड केहता है मुझे लगा था कि फैमिली मेरे लिए पर बाहर निकला, सुजयन भाग कर बातरूं में चिप गई थी, डेविड इसका दर्वाजा तोड़ देता है, दर्वाजा तोड़ते हुए उसका सीशा नीचे गिर गया था, सुजयन ने उठा कर डारेक्ली डेविड की नेक में डाल देती है, वो ही पर बाट टब में नीचे ग होती है, एटिक की वूड को मोल लगा हुआ था, सुजयन और केली इससे नीचे गिर जाते हैं, डेविड नीचे जाकर उसे मार देता, तो वे माइकल फिर से उपर उटकर उसे जोर से बाहर पटकता है, वो देखता है कि क्या डेविड नीचे गिरा हुआ है, पर डेविड को बगड़ लेता है अपने खुद के साथ माइकल को भी उसने नीचे किरा दिया यह दोनों बहुत ही इंजोर्ड हो गए थे यहाँ पर पुलिस आया और माइकल को हम डारेटल में देखते हैं वो बुचता है कि मैं कहा हूँ सुजैन ने कहा कि एक मन से तुम कोमा में थे उसन दरीके से किसी और लड़की से हो मिल रहा है इतना सब कुछ करने के बाद भी हो भाग गया था यही पर यह मूवी एंड हो जाती है यह मूवी इसी टाइप के एक सिरेल किलर से इंस्पार थी जिसका नाम था जॉन लिस्ट जॉन लिस्ट ने भी बहुत सारे लोगों को मारन के बाद एक स्टेबल लाइफ हो जी रहा था पर बाद में पुलीस ने उसे पकड़ लिया इसे के साथ आज का वीडियो हम घतम करते हैं अगर आपको एक्स्पेशन अच्छा लगा तो प्लीस से लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मूविस लेकर आते रहे त हो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दरने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमूई के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये